नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल RoofTerraceGardening में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि एक strawberry प्लांट से कैसे आप बहुत से strawberry की नए पौधे तैयार कर सकते हैं। इसके सीड से नए पौधे तैयार करने में बहुत समय लग जाता है, क्योंकि सीड को जर्मिनेट होने में एक महीने का समय लग जाता है और अनुकूल परिस्थिति नहीं मिलने के कारण इसके सीड की जर्मिनेशन नहीं हो पाती है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि strawberry प्लांट एक सकर प्लांट की श्रेणी में आता है, जिसके रूट से जो रनर स्टेम निकलते हैं उससे आप नए पौधे तैयार कर सकते हैं। आज मैं आपको अपने बालकनी गार्डन के एक strawberry प्लांट से कई नए पौधे तैयार करना सिखाऊँगा। मैं एक साल पहले नर्सरी से एक पौधा चालीस रुपये में ख़रीद कर अपने बालकनी गार्डन में गमले में लगाया था और इस सीजन में इसकी फ्रूटिंग की हार्वेस्टिंग ले चुका हूँ। अब इसकी फ्रूटिंग आना बंद हो चुकी है, पौधे बहुत घने हो गए हैं और इसके जड़ पूरी गमले में फैल चुके हैं। दोस्तों, अब नए पौधे तैयार करने के लिए गमले में लगे पौधे को जड़ सहित उखाड़ लें और इसके जड़ को इस प्रकार अलग-अलग कर लें। इस प्रकार से आप कई नए पौधे तैयार कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने एक पुराने पौधे से करीब नौ नए पौधे तैयार किए हैं। इस प्रकार आपको नौ नए पौधे भी मिल गए और आपका आठ पौधे जो आप नर्सरी से खरीद कर परचेज करके लाते, इसका पैसा भी बच गया। दोस्तों, इस प्रक्रिया को आप पाँच से छः सालों तक कर सकते हैं, इसकी फ्रूटिंग और ले सकते हैं, क्योंकि एक strawberry का पौधा सही देख रेख में करीब छः साल तक फ्रूटिंग दे सकता है। दोस्तों, गमले के लिए अच्छी मिट्टी कैसे तैयार करेंगे, इसका वीडियो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। अच्छी मिट्टी तैयार करने के लिए मिट्टी में प्रचुर मात्रा में वर्मी कंपोस्ट, गोबर खाद, कोकोपीट, बोन मील पाउडर, नीम खली, सूखी नीम पत्ती का मिश्रण कर मिट्टी तैयार कर सकते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।